एक कंपनी है प्रॉपर फाउंडेशंस एंड एक कंपनी है arkade developers. ये दोनों कंपनियां एक जैसा बिजनेस करती हैं। आई मीन दोनों कंपनियां कंस्ट्रक्शन कंपनीज हैं एंड इन दोनों कंपनीज को इस बिजनेस में 25 साल से ज्यादा का टाइम हो गया है। एंड जो ये प्रॉपर फाउंडेशंस है ये एक ऐसी कंपनी है जिसके अगेंस्ट ऑलमोस्ट कोई भी लीगल केस नहीं चल रहा। ऑन दी अदर हैंड जो ये arkade developers है इस कंपनी के अगेंस्ट बहुत सारे केसेस चल रहे हैं। आई मीन इस कंपनी के अगर आप लीगल केसेस की समरी बनाओगे तो वो 12 पेजेस में बनती है। एंड यहाँ पर हम बोलेंगे दैट जो ये arkade developers है ये ज्यादा क्रेडिबल कंपनी है, बिकॉज जो ये पर्टिकुलर सेक्टर है यहाँ पर कंपनियां होती ही ऐसी हैं। आई मीन अगर आपको कोई ऐसा बिल्डर मिलता है जिसके अगेंस्ट कोई केस नहीं चल रहा एंड वो बिल्डर नया नहीं है इस बिजनेस में, तो आप मान के चलो that there is something wrong. So basically यहां पर हम मानेंगे दैट जो ये arkade developers है ये ज्यादा क्रेडिबल कंपनी है। अब ये कंपनी अपना आईपीओ लेकर आ रही है, जानते हैं इस कंपनी के बारे में एंड इसके आने वाले आईपीओ के बारे में। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले जानते हैं इस कंपनी के बारे में। arkade developers लिमिटेड, ये कंपनी एक रियल एस्टेट डेवलपर कंपनी है, मुंबई बेस्ड कंपनी है एंड मोर देन 25 ईयर्स से इस बिजनेस में है। एंड जो ये कंपनी है ये company fresh construction projects execute करती है एंड जो ओल्ड बिल्डिंग्स होती है उनकी रीडेवलपमेंट का काम करती है। एंड आज की डेट में आई मीन अभी तक इस कंपनी ने 29 प्रोजेक्ट्स एग्जीक्यूट कर दिए हैं। 6 प्रोजेक्ट्स इस कंपनी के करंट में रनिंग है एंड 6 प्रोजेक्ट्स वो अपकमिंग है, वो आने वाले हैं। एंड बेसिकली जो ये कंपनी है ये ज्यादातर जो लग्जरी प्रोजेक्ट्स होते हैं उन्हीं में डील करती है। एंड आज की डेट में हमको पता है दैट इंडिया में जो अफोर्डेबल हाउसिंग है वहां पर डिमांड नहीं है, बट जो लग्जरी सेक्टर की कंपनियां हैं वहां पर बहुत ज्यादा डिमांड है। आई मीन जैसे ही उनका कोई प्रोजेक्ट लॉन्च होता है वो एकदम से सोल्ड आउट हो जाता है। एंड अगर हम बात करें इस कंपनी के प्रोडक्ट्स की प्राइसिंग की तो 5.8 करोड़ रुपीस का इस कंपनी का सबसे महंगा प्रोडक्ट है। 1 करोड़ रुपीस के आसपास का इस कंपनी का सबसे सस्ता प्रोडक्ट है एंड 2 करोड़ रुपए का इस कंपनी की एवरेज प्रोडक्ट प्राइस है। आई मीन जो इस कंपनी के फ्लैट्स हैं वो सबसे महंगा फ्लैट 5.8 करोड़ रुपीस का है, 1 करोड़ रुपीस के आसपास का इस कंपनी का सबसे सस्ता फ्लैट है एंड जो एवरेज फ्लैट होता है इस कंपनी का वो 2.06 करोड़ रुपीस के आसपास है। अब सी मैंने आपको बताया था दैट ये कंपनी नए प्रोजेक्ट्स एग्जीक्यूट करती है, साथ ही साथ जो ओल्ड प्रोजेक्ट्स होते हैं उनकी रीडेवलपमेंट का काम करती है। एंड अगर हम इस कंपनी की ओवरऑल रेवेन्यू देखें तो जो इस कंपनी की टोटल रेवेन्यू है 67% रेवेन्यू वो फ्रेश प्रोजेक्ट से आती है एंड 33% रेवेन्यू वो रीडेवलपमेंट वाले प्रोजेक्ट से आती है, वो उन प्रोजेक्ट से आते हैं जिनको ये कंपनी रीडेवलप कर रही है। एंड अब इस कंपनी को और ग्रो करना है जिसके लिए ये कंपनी अपना आईपीओ लेकर आ रही है। इस आईपीओ पर्पस से इस कंपनी ने अपने आप को 2376.41 करोड़ रुपीस की वैल्यूएशन दी है। सो, अभी तक हमने इस कंपनी के बारे में जाना। अब देखते हैं दैट जो ये इस कंपनी के फाइनेंशियल्स हैं वो इस कंपनी के बारे में क्या बताते हैं। तो सबसे पहले हम इस कंपनी का एसेट बेस देखते हैं। मार्च 2022 में इस कंपनी का टोटल एसेट बेस था 370 करोड़ रुपीस के आसपास। अगले साल ये बढ़कर 555 करोड़ रुपीस को पहुंच गया है। एंड मार्च 2024 में इस कंपनी का टोटल एसेट बेस ये 575 करोड़ रुपीस के आसपास है। आई मीन 2023 के कंपैरिजन में जो 2024 है वहां पर हमें थोड़ा सा कम एसेट ग्रोथ देखने को मिला है। एंड प्रोबेबली इस कंपनी ने कुछ बिल्डिंग्स बनाई होंगी, कुछ फ्लैट्स बनाए होंगे एंड ज्यादा फ्लैट्स बेच दिए होंगे, एंड जिसकी वजह से जो एसेट ग्रोथ है वो थोड़ी सी कम है। ये हमें रेवेन्यू से पता चलेगा दैट 2024 में इस कंपनी की रेवेन्यू वो किस तरह से बढ़ी है। तो अगर हम इस कंपनी की रेवेन्यू देखें तो मार्च 2022 में इस कंपनी की टोटल रेवेन्यू थी 237 करोड़ रुपीस की। अगले साल थोड़ी सी कम हुई है, 224 करोड़ रुपीस तक आ गई है। एंड मार्च 2024 में इस कंपनी की रेवेन्यू जबरदस्त इंक्रीज हुई है एंड ये 635 करोड़ रुपीस को क्रॉस कर गई है। तो यहां पर हम कोरिलेट कर सकते हैं दैट 22-23 में जो इन्वेंट्री में ग्रोथ हुई है वो इस कंपनी ने 23-24 में बेची है, जिसकी वजह से इस कंपनी की रेवेन्यू एकदम से बढ़ गई है 2023 एंड 24 में। अब हम इस कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी भी देख लेते हैं। मार्च 2022 में इस कंपनी ने टोटल प्रॉफिट कमाया था 51 करोड़ रुपीस के आसपास। अगले साल ये ऑलमोस्ट सिमिलर था 50 करोड़ रुपीस के आसपास। एंड मार्च 2024 में इस कंपनी का प्रॉफिट ये एकदम से बढ़ गया है, 123 करोड़ रुपीस के आसपास हो गया है। तो बेसिकली सेल्स एंड प्रॉफिटेबिलिटी एक किस्म से बताती है दैट इस कंपनी ने 2023-24 में काफी सेल्स अचीव करी है। एंड आज की डेट में इस कंपनी के बुक्स में अप्रोक्सीमेटली 70 करोड़ रुपीस की बोरोइंग है, जो इस कंपनी की सेल्स प्रॉफिटेबिलिटी के हिसाब से एक कंसर्निंग पिक्चर तो बिल्कुल भी प्रेजेंट नहीं करती। एंड अगर हम इस कंपनी के ऑपरेटिंग कैश रियलाइजेशन को देखें तो मार्च 2022 में इस कंपनी ने अपने ऑपरेशन से नेगेटिव कैश जनरेट किया था 123 करोड़ रुपीस का। अगले साल थोड़ा सा कम होकर 98 करोड़ रुपीस तक आया है, बट ये नेगेटिव था। एंड मार्च 2024 में इस कंपनी का ऑपरेटिंग कैश रियलाइजेशन ये 101 करोड़ रुपीस का है एंड ये पॉजिटिव है। तो बेसिकली 2023-24 इस कंपनी के लिए काफी बढ़िया हुआ है। एंड ऐसे ही अगर हम इस कंपनी के मार्जिन्स देखें तो ये कंपनी 26.68% के एबिटा मार्जिन्स पर ऑपरेट कर रही है, 19.35% के पैट मार्जिन्स पर ऑपरेट कर रही है, 46.90% की इस कंपनी की रिटर्न ऑन इक्विटी है एंड अप्रोक्सीमेटली 47% की इस कंपनी की रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है। तो जो इस कंपनी के फाइनेंशियल्स हैं ये 2023 एंड 24 में काफी हेल्दी ग्रोथ दिखा रहे हैं एंड इसी को कैपिटलाइज करने के लिए ये कंपनी अपना आईपीओ लेकर आ रही है। आई मीन इस कंपनी के लिए इस पर्टिकुलर पॉइंट से बेटर कोई पॉइंट नहीं हो सकता आईपीओ लाने के लिए। एंड जो इस कंपनी का टोटल आईपीओ साइज है ये है 410 करोड़ रुपीस का एंड ये सारा का सारा फ्रेश इशू कंपोनेंट है। एंड 121 रुपीज से 128 रुपीज का प्राइस बैंड है, 110 शेयर्स का लॉट साइज है। इस हिसाब से जो आपकी मिनिमम इन्वेस्टमेंट होगी ये होगी 14,080 रुपीस की। 16 सितंबर को आईपीओ ओपन होगा, 19 सितंबर को आईपीओ क्लोज हो जाएगा एंड 24 सितंबर को इस कंपनी की लिस्टिंग होगी। एंड इस आईपीओ के थ्रू जो भी पैसे इस कंपनी के पास आएंगे उन पैसों का ये कंपनी यूज करेगी नए फ्लैट्स की डेवलपमेंट के लिए। ये कंपनी कुछ लैंड भी अक्वायर करेगी एंड थोड़े से पैसे लेस देन 25% यूज होंगे जनरल कॉर्पोरेट पर्पजेस के लिए, आईपीओ से रिलेटेड एक्सपेंसेस के लिए। तो सी कंपनी का बिजनेस मॉडल अच्छा है, एक किस्म से कंपनी लग्जरी फ्लैट्स में डील कर रही है एंड आज की डेट में उन्हीं की डिमांड है। एंड ये इस कंपनी के फाइनेंशियल्स बताते भी हैं। आई मीन फाइनेंशियल ईयर 23-24 ये इस कंपनी के लिए काफी अच्छा रहा है एंड इसी टाइम पर ये कंपनी अपना आईपीओ लेकर आ रही है। एंड अगर हम देखें दैट ये कंपनी मार्केट में किन किन कंपनीज के साथ कंपेयर करती है, तो इस कंपनी ने अपने आईपीओ पेपर्स में सूरज डेवलपर्स को अपना कॉम्पिटिटर रिकॉग्नाइज किया है, मैक्रोटेक डेवलपर्स को अपना कॉम्पिटिटर रिकॉग्नाइज किया है, गोदरेज प्रॉपर्टीज को अपना कॉम्पिटिटर रिकॉग्नाइज किया है, कीस्टोन रियल्टर्स को अपना कॉम्पिटिटर रिकॉग्नाइज किया है। ये वो कंपनियां हैं जिन्होंने अपने इन्वेस्टर्स को काफी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं एंड ये एक्सपेक्टेड है दैट ये कंपनी भी अपने इन्वेस्टर्स को काफी अच्छे रिटर्न्स देगी, बिकॉज ये कंपनी लग्जरी हाउसिंग में डील कर रही है एंड आज की डेट में लग्जरी हाउसिंग की ही सबसे ज्यादा डिमांड। बट अगेन जो आईपीओ का मैड रश चल रहा था अब वो धीरे धीरे फिजल आउट होता जा रहा है, तो आपको थोड़ा सा केयरफुल हो जाना चाहिए अप्लाई करने से पहले। बट आप मान के चलो इस कंपनी के आईपीओ को अच्छा सब्सक्रिप्शन मिलेगा and there are chances that उसकी लिस्टिंग भी अच्छी हो। आई मीन डिस्काउंट में लिस्टिंग हो, ऐसा होने के चांसेस थोड़े से कम है, बट उतना लिस्टिंग गेन नहीं मिलेगा जितना कि अगर इस कंपनी का आईपीओ पिछले 15-20 दिन पहले आता या फिर 1-2 महीने पहले आता, बिकॉज उस टाइम तो एक डिफरेंट ही लेवल की मार्केट चल रही थी, जो आईपीओ मार्केट थी वो डिफरेंट लेवल की चल रही थी। अब हमें यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिल रहा है बिकॉज नाउ ये ऐसा टाइम है जहां पर जो आईपीओ की लिस्टिंग है उतने प्रीमियम पर नहीं हो रही है। सो, अपना डिसीजन सोच समझ कर लें एंड investment advisor से कंसल्ट करने के बाद लें। हाँ, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें।